हलो दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे दो मिड रेंज फ्लैक्सिप स्मार्ट फोन के बारे में दोस्तो रियल्मी के तरफ से आने वाला रियल्मी एक्स डू और रेड्मी के तरफ से आने वाला रेड्मी के थर्टी दोस्तों Realme X2X का successor है और दोस्तों Realme इसे mid range king बोल रहा है और काफी ज़्यादा hype create कर रहा है So guys चले देखते हैं कि क्या ये phone Redmi K30 को टकर दे पाएगा दोस्तों इस वीडियो में हम दोनों phone का breakdown करेंगे और छोटी से छोटी details मैं आपको बताऊंगा और इस वीडियो में हम कोई normal speed test नहीं करेंगे बलकि एक अलग level का massive comparison करेंगे So guys अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी अच्छा लेगे तो आप इस वीडियो को like जरूर कीजेगा और हमें comment में बताएगे कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपको कौन सा phone best लगा और अगर आप Redmi Note 8 Pro लेने वाले हो तो आप थोड़ा रुप जाओ इन दोनों फोन को launch होने दो किको दोस्तो इन दोनों फोन का price भी Redmi Note 8 Pro के बराबर ही होगा तो वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि दोनों फोन में हमें कौन सा common features देखने को मिलता है और दोस्तो दोनों फोन में कौन सा different features देखने को मिलता है जो कि दोनों फोन को अपने आप में best बनाता है दोस्तो दोनों की common features की बात करें तो यह एक October CPU है दोस्तो इस processor में हमें 8 core देखने को मिलता है जिन में से 2 high performance core देखने को मिलता है जो कि 2.2 GHz कारो 470 Gold पर रन करते हैं और 8 energy efficient core देखने को मिलता है जो कि 1.8 GHz कारो 470 Silver पर रन करते हैं दोस्तो अगर GPU को बात करें तो दोस्तो GPU में हमें मिलता है एंड रिनो का 618 जो की काफी powerful GPU है और दोस्तो इस GPU के साथ आप PUBG को खेल सकते हो smooth graphics पर एकदम extreme setting पर 60 FPS में आपको कोई lag देखने को नहीं मिलेगा दोस्तो अगर overall CPU को बात करें तो दोस्तो यह CPU Snapdragon 835 को आसानी से beat कर देता है साथ ही Mediatek G90T को एकदम एक जटके में ही beat कर देता है इसके अलाओ दोस्तो अगर next common features की बात करें तो दोस्तो दोनों फोन में आपको camera same to same देखने को मिलता है on paper दोस्तो दोनों फोन में आपको 64MP का main sensor देखने को मिलता है 8MP का ultrawide sensor देखने को मिलता है लेकिन जब ये इंडिया में आएंगे तो हमारे पास आ जाएंगे phone और उसके बाद हम live test करके आपको एक अलग से separate video बना देंगे जिसके बाद हम आपको एक clear verdict दे पाएंगे कि कौन सा best camera phone है दोस्तो अगर इस phone के camera के video के बात करें तो दोस्तो आप दोनों phone से 4K video के record कर सकते हो 30fps में इसके अलाओ दोस्तो अगर दोनों phone के कुछ छोटे common features के बात करें तो दोस्तो दोनों phone में आपको Bluetooth 5.0 का support देखने को मिलता है NFC का भी support देखने को मिलता है तो दोस्तो अब बात करते हैं कि दोनों phone में हमें कौन सा different features देखने को मिलता है जो कि इन दोनों phone को अपने आपने best बनाता है तो दोस्तो दोनों phone में हमें battery अलग अलग देखने को मिलती है दोस्तो Realme X2 में हमें 4000 image के battery देखने को मिलती है जो कि 27W तक के fast charging के support के साथ आता है और यह phone 70 minutes में full charge हो जाता है लेकिन दोस्तो Realme X2 में आपको 4000 image के battery देखने को मिलती है और Redmi K30 में आपको 4500 image के battery देखने को मिलती है इसलिए वो जल्दी charge हो जाता है इसके अलाओ दोस्तो अगर दोनों फोन की एक और different features की बात कर तो दोस्तो Realme X2 में आपको in display fingerprint sensor देखने को मिलता है वहीं Redmi K30 में आपको side mounted fingerprint sensor देखने को मिलता है volume rocker के नीचे इसके अलाओ दोस्तो आपको front camera में भी काफी different देखने को मिलता है दोस्तो Realme X2 में आपको 32MP का single camera setup देखने को मिलता है वहीं Redmi K30 में आपको 20MP का dual camera sensor देखने को मिलता है जोकि 20MP का main sensor और 2MP का depth sensor के साथ आता है इसके अलाओ दोस्तो एक और different की बात कर दो Redmi K30 में आपको IPS display panel देखने को मिलता है वहीं दोस्तो Realme X2 में आपको Super AMOLED देखने को मिलता है जिसकी वज़ाँ से viewing experience काफी immersive हो जाती है जब भी आप video देखते हैं या फिर game खेलते हैं दोस्तो दोनों फोन में आपको 3-3 color variants देखने को मिलती है Realme X2 में आपको देखने को मिलता है Pearl, White, Pearl, Blue और Avocado Green वहीं दोस्तो Redmi K30 में आपको मिलता है Blue, Red and Purple दोनों phone के अगर डिजाइन के बात कर दो दोस्तों दोनों phone में आपको design भी अलग देखने को मिलता है Redmi K30 में आपको Fiber Glass Finish देखने को मिलता है और वहीं दोस्तो Realme X2 के बात कर दो तो दोस्तों Realme X2 में आपको डिजाइन मिलता है फाइबर रेंडो इफेक्ट के साथ जो काफी प्रीमियम लुक देता है वैसे दोनों ही फोन पीछे से काफी प्रीमियम लगते हैं दोस्तों अगर दोनों फोन की प्राइस की बात करें दोनों फोन में दोस्तों आपको चार वेरियंट देखने को मिलेंगे और उसी के हिसाब से आपको प्राइस वैरी करेंगा 6GB RAM के साथ 64GB storage और 128GB storage और 8GB RAM के साथ 128GB storage और 256GB storage के साथ आएगा अब दोस्तों गर कंक्लूजन की बात करें तो दोस्तों दोनों फोन अपने जगह पर पिंप आपको नहीं मिलता है और हैं आपको साइड माउंटल से लेकिन अगर मेरे हिसाब से Realme X2 Best Phone है किको दोस्तों उसमें आपको Super Emerald Display देखने को मिलता है So guys इस वीडियो में बस इतना ही उमीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको थोड़ा भी वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजेगा और कॉमेंट में हमें बताए कि आपको वीडियो कैसा लगा और दोस्तों अगर आप ऐसे ही टाइप की वीडियो देखना चाते हैं तो आप हमारे चानल को चेक करें अगर आपको पसंद आये तो हमारे चानल सब्सक्राइब करें तो गाइस वीडियो देखने के लिए थैंक यू, गुडबाय, टेक केर.